आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को DD Free Dish से रिलेटेड बहुत ही अच्छी अपडेट्स बताने वाला हूं। तो चलिए मैं आप सभी को पूरी जानकारी बताता हूं। हमारी सबसे पहली अपडेट जानते हैं। पहली अपडेट है स्टार उत्सव मूवीज़ चैनल को लेकर। दोस्तों, स्टार उत्सव मूवीज़ चैनल पर एक नई मूवी आने जा रही है जो कि स्टार उत्सव मूवीज़ चैनल पर पहली बार देखने को मिलेगी। मूवी का नाम है ब्रह्मास्त्र पार्ट वन शिवा, जो कि रणबीर कपूर की मूवी है। ये मूवी आप सभी को 4 फरवरी को देखने को मिलेगी शाम के सात बजे, तो आप सब मिस मत कीजिएगा। बहुत ही अच्छी ब्लॉकबस्टर मूवी है जो कि आप सभी को स्टार उत्सव मूवीज़ चैनल पे पहली बार देखने को मिलेंगी। और दोस्तों, हमारी दूसरी अपडेट जानते हैं। हमारी दूसरी अपडेट है Colors Cineplex Superhits channel को लेकर, जो कि एक साउथ फिल्मों का चैनल है। दोस्तों, Colors Cineplex Superhits channel पर एक नया फिल्म फेस्टिवल स्टार्ट होने जा रही है। फेस्टिवल का नाम है तोड़ फोड़ फरवरी फिल्म फेस्टिवल, जो कि आप सभी को 5 फरवरी से लेकर 9 फरवरी तक देखने को मिल जाएगा, मंडे टू फ्राइडे शाम के सात बजे। तो आप सब मिस मत कीजिएगा। ओके दोस्तों, हमारी अगली अपडेट जानते हैं। हमारी अगली अपडेट है सोनी वाह चैनल को लेकर। सोनी वाह चैनल पर भी एक नई मूवी आने जा रही है जो कि सोनी वाह चैनल पे पहली बार देखने को मिलेंगी। मूवी का नाम है 65, जो कि एक बहुत ही अच्छी हॉलीवुड की मूवी है। आप सब इसे मिस मत कीजिएगा। ये मूवी आप सभी को सोनी वाह चैनल पे पहली बार देखने को मिल जाएंगी 18 फरवरी को दोपहर के एक बजे सोनी वाह चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं DD Free Dish के 75 e Auction के बारे में, जो कि DD Free Dish के M P E G two set top box के लिए किया जा रहा है। और इसके बारे में मैंने आप सभी को डिटेल में जानकारी दी है एक वीडियो में। अगर आप सबने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखी है तो उसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि 75 e Auction 19 फरवरी को किया जाएगा और इसमें जो भी चैनल्स आएंगे वो आप सभी को 1 अप्रैल से देखने को मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों, कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो कि ऑलरेडी कमिटमेंट करके बैठे हैं कि हम इस बार DD Free Dish पर आने वाले हैं, तो चलिए उनका नाम जानते हैं। पहला चैनल का नाम है इंडिया अहेड हिंदी, जो कि पहले एक इंग्लिश चैनल हुआ करता था, लेकिन अभी ये रिब्रांड हो चुका है हिंदी में। ये चैनल अब आपको DD Free Dish पर देखने को मिलेगा और इसने ऑफिशियली कंफर्म किया है कि ये DD Free Dish पर आने वाले हैं। लेकिन देखते हैं कि स्लॉट जीत पाता है या फिर नहीं। दूसरे चैनल का नाम है शेमारू बॉलीवुड। दोस्तों, इसने तो ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है, लेकिन शेमारू के जो भी नए चैनल्स होते हैं वो सबसे पहले DD Free Dish पर आते हैं, इसीलिए मैंने इसको शामिल किया है। और अगले चैनल का नाम है शेमारू क्लासिक्स, जो कि एक बहुत ही अच्छा क्लासिक फिल्मों का चैनल रहने वाला है। और दोस्तों, इस पे आप सभी को बहुत ही अच्छी मूवीज़ देखने को मिलने वाली है। यह चैनल भी DD Free Dish के इस ई ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है और आप सभी को देखने को मिल सकता है। और दोस्तों, अगले चैनल का नाम है गोल्ड माइंस एक्शन, जो कि गोल्ड माइंस टेलीफिल्म्स का एक नया चैनल है। इसको भी DD Free Dish पर इस बार लॉन्च किया जा सकता है। ये चैनल DD Free Dish के ई ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है और स्लॉट को भी जीत सकता है दोस्तों। और अगले चैनल का नाम है राप चिक, जो कि एक भोजपुरी फिल्मों का चैनल है। और दोस्तों, बात करें इसकी पिक्चर क्वालिटी की, तो इसकी पिक्चर क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है और भोजपुरी फिल्में यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं। दोस्तों, इसने कमिटमेंट किया है कि इस बार ये DD Free Dish पर आने वाले हैं, तो देखते हैं कि आप आते हैं या फिर नहीं।
और अगले चैनल का नाम है भारत एक्सप्रेस, जो कि एक न्यूज़ रिपोर्टिंग का चैनल है। ये चैनल इस बार DD Free Dish पर आने की संभावना जता रहे हैं, तो देखते हैं आ पाता है या फिर नहीं। तो भाई लोग आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप सभी को जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। धन्यवाद।